रिष्टे अंकुरित होते हैं प्रेम से, जिन्दा रहते हैं सम्वाद से, महसूस होते हैं सम्वेदनाओं से, और जीये जाते हैं दिल से. अजीब तमासा है मिट्टी के बने लोगों का, बेवफाई करो तो रोते हैं और वफा करो तो रुलाते हैं. कुछ रिष्टे किराय के मकान जैसे होते हैं, कितना भी सजालो कभी अपने नहीं होते दोबारा गर्म की हुई चाय और समझावता किया हुआ रिष्टा दोनों में पहले जैसी मिठास नहीं आती एहसास बदल जाते हैं, बस और कुछ नहीं, वरना मुहबबत और नफरत एक ही दिल से होती है जरासी वक्त ने करवट क्या ली, गैर की लाइन में सब से आगे अपनों को पाया हमने किसी को नजरों में ना बसाओ, क्योंकि नजरों में सिर्फ सपने बसते हैं, बसाना ही है तो दिल में बसाओ, क्योंकि दिल में सिर्फ अपने बसते हैं जब आपको किसी के साथ उम्र भर रिष्टा निभाना हो तो अपने दिल में एक कपरिस्तान बना लो जहां आप उसकी गलतियों को दबना सको एक बात हमेशा याद रखो इसी के सामने गिरगिराने से नो तो इज्जत मिलती है और नो ही महबबत अगर इतनी ही नफरत है मुझसे तो आज ही ऐसी दुआ करो कि तुम्हारी दुआ भी पूरी हो जाए और मेरी जिन्दगी भी कैसे करूं मैं साबित कि तुम याद बहुत आते हो एहसास तुम समझते नहीं और अदायव हमें आती नहीं अपसोश होता है उस पल जब अपनी पसंद कोई और चुरा लेता है क्वाब हम देखते हैं और हकीकत कोई और मना लेता है साथ छोरने वालों को तो बस एक बहाना चाहिए वरना निभाने वाले तो मौत के दरवाजे तक साथ नहीं छोरते कभी भी दूसरों के बाते सुनकर अपने रिष्टे को खत्म मत कड़िये रिष्टे अपने होते हैं दूसरों के नहीं लड़िये रूठिये पर बाते बंद नो किजिए बातों से अक्सर उल्जने सुलज जाती है गुम होते हैं सब बंद होती है जुवान संबंद की दोर ऐसे में और उलज जाती है वक्त तो रेत है हिसलता ही जाएगा जीवन एक काड़वा है चलता ही जाएगा मिलेंगे कुछ खास इस रिष्टे के दर्मिया थाम लेना उन्हें वरना कोई लोट के न आएगा सीशा और रिष्टा दोनों ही बड़े नाजुक होते हैं दोनों में सिर्प एक ही फर्क है शीशा गलती से टूट जाता है और रिष्टा गलत फाव्मी से संका का कोई इलाज नहीं, चरित्र का कोई प्रमान नहीं, मौन से अच्छा कोई साधन नहीं और सबद सेती का कोई बान नहीं दर्द उस खंजर से नहीं हुआ जो मेरी पीट में लगा, दर्द तब हुआ जब मैंने खंजर वाले हातों को देखा लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किस हाल में हो सबको बस यही चाहिए कि आप उनकी प्रॉब्लम को तुरंत सल्ब करें हमने ये वहम पाल रखा है सारा काड़वा मैंने ही समाल रखा है उदासी यानि अतीत में मन तनाव यानि भविश्य में मन सांती यानि वर्तमान में मन धन्यवाद से खोता कुछ भी नहीं पर मिलता बहुत कुछ है और सिकायत से मिलता कुछ भी नहीं पर खोता बहुत कुछ है ये आशू भी एक परेसानी है भुशी और गम दोनों की निसानी है समझने वाले के लिए अनमोल है और ना समझने वाले के लिए सिर्फ पानी है रिस्ता जब आशू पोचने के बजाए आशू देने वाला हो जाए तो समझ लेना कि उस रिस्ते ने अपनी उम्र पूरी कर ली है ये इनसानी फित्रत है बुडाई की तरफ इनसान दौर कर चला जाता है जबकि अच्छाई की तरफ उसे घसीट कर लाना पड़ता है एक छोटी सी चीटी आपके पैरों को काट सकती है परन्तु आप उसके पैरों को नहीं काट सकते इसलिए जीवन में किसी को छोटा ना समझे कमजोर लोग बदला लेते हैं मजबूत लोग माप कर देते हैं और अकलमंद लोग नजर अंदाज कर देते हैं उड़े की चाहत में इंसान बहुत कुछ खोता है भूल जाता है कि आदा चांद भी खूबसूरत होता है उम्र से सम्मान जरूर मिलता है पर आदर तो केवल ब्यवहार से ही मिलेगा किसी को कभी दुख मत देना क्योंकि दी हुई चीज एक दिन हजार गुनी होकर लोटती है आप हमेशा इतने छोते बनिये कि हर व्यक्ति आपके पास बैठ सके और इतने बड़े बनिये कि जब आप उठे तो कोई बैठा नौरा सके खुदा के फैसले पर कभी सक मत करना अगर सजा मिल रही है तो गुनाह भी हुआ होगा दुनिया की सबसे सस्ती चीज सलाह एक मांगो हजारों मिलती है और दुनिया की सबसे मांगी चीज सहयोग हजारों से मांगो तब जाकर एक से मिलती है सुन्दर्ता की कमी को अच्छा स्वभाव पूरा कर सकता है लेकिन स्वभाव की कमी को सुन्दर्ता से पूरा नहीं किया जा सकता कोई हमारा विश्वास तोड़े तो उसका भी धन्यवाद करे वो हमें सिखाते हैं कि विश्वास बहुत सोच समझ करना चाहिए यदि पड़ी स्थीतियों पर आपकी पकड़ मजबूत है तो जहर उगलने वाले भी आपका कुछ नहीं विगार सकते नफरतों के बाजार में जीने का अलग ही मजा है लोग रुलाना नहीं चोड़ते और हम मुस्कुराना नहीं चोड़ते स्रद्धा ग्यान देती है नम्रता मान देती है और योग्यता अस्थान देती है और ये तीनों मिल जाए तो व्यक्ति को हर जगा सम्मान देती है